तो नमस्कार स्टूडेंट, आज के जो मैं वीडियो में लेकर के आया हूं वो display touch के बारे में। तो आज हमारा जो टॉपिक होने वाला है वो display touch के बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं कि किस तरीके से हमारे पास जो भी मोबाइल फ़ोन आता है उस मोबाइल फ़ोन के अंदर display touch की प्रॉब्लम आएगी तो उसको हम लोग कैसे रिपेयर करेंगे और display touch के बारे में आज मैं आपको पूरा डिटेल से आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों, मेरा नाम RAGHVENDRA और मैं E-Tech Institute Kanpur से बात कर रहा हूं, जहां पर आपको मोबाइल फ़ोन है, लैपटॉप है, इस तरीके से टेक्निकली कोर्स सिखाया जाता है। यहाँ पर जो हम लोग कोर्स सिखाते हैं ये मात्र टोटल पैंतालीस दिन का कोर्स होता है, लेकिन पैंतालीस दिन का उन लोगों के लिए कोर्स होने वाला है जो फुल डे का समय देते हैं, जो पूरा दिन क्लास करते हैं तो चालीस से पैंतालीस दिन में सीख जाते हैं। जो लोग अपना मतलब दो घंटे तीन घंटे का समय देते हैं तो उनको नब्बे दिन का समथिंग समय लगता है। तो आज की वीडियो में हमारा display touch के बारे में हम लोग समझाने वाले हैं कि कैसे display touch की प्रॉब्लम आएगी, उसको कैसे ठीक करेंगे, या display touch क्या है, इन सब चीज़ों के बारे में थोड़ा सा समझेंगे। सबसे पहली बात हम लोग समझते हैं डिस्प्ले के बारे में, फिर उसके बाद टच के बारे में। display touch दोनों आपस में जब मिल जाता है तो यही बन जाता है तुम्हारा कॉम्बो। अगर आप कॉम्बो शब्द का प्रयोग करते हैं तो display touch दोनों जब आपस में मर्ज हो जाता है तो display touch मर्ज होने के बाद ही हमारा क्या बन जाता है, कॉम्बो। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे डिस्प्ले के बारे में कि डिस्प्ले के बारे में समझेंगे डिस्प्ले क्या है। डिस्प्ले फोन में ग्राफिक देने का वर्क करती है। डिस्प्ले का मोबाइल फ़ोन में होता है ग्राफिक देना, चित्र देना। डिस्प्ले का सिर्फ एक ही काम होता है मोबाइल फ़ोन में चित्र देना। या दो प्रकार की होती हैं। ये कितने टाइप की होती हैं? दो प्रकार की होती है। जितने मोबाइल फ़ोन होते हैं उसमें दो टाइप की पाई जाती हैं। एक तो सबसे पहली डिस्प्ले होती है जिसको हम लोग बोलते हैं Jack Type. जैक टाइप का मतलब क्या होता है, जितने भी मोबाइल फ़ोन होते हैं सारे मोबाइल फ़ोन में जैक वाली लगी होती है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, जैक टाइप की डिस्प्ले बोलते हैं। उसके लिए ये आपका पत्ता लगा होता है और इसका कनेक्शन इस तरीके से होता है। तो ये डिस्प्ले आपकी कैसी होती है, जैक टाइप की होती है। यहाँ पर आपका ये लगा होता है, इसे हम लोग डिस्प्ले क्रिस्टल बोलते हैं।
ये आपका डिस्प्ले का साइज है, ये आपका जैक है। तो डिस्प्ले जो होता है, डिस्प्ले हमारा का जो डिस्प्ले का पत्ता जो लगा होता है वो प्लास्टिक का होता है, और उसका जो पीछे जहाँ पर वो लगा होता है वो ग्लास आइटम होता है। तो display touch को दोनों को चिपकाने के लिए यहाँ पर जो पत्ता होता है, इस पत्ते की यहाँ पर ऐसे ऐसे कनेक्टिविटी की जाती है। इस पत्ते को ये जो एरिया होता है, इस एरिया को ही हम लोग डिस्प्ले का क्रिस्टल बोलते हैं। कई बार जब हमारा फ़ोन गिर जाता है, पटक जाता है या कोई दबाव आ जाता है या ऐसा कुछ हो जाता है, तो उस कंडीशन पर ये क्रिस्टल जो होते हैं ये क्या हो जाते हैं, खुल जाते हैं। ये क्या हो जाते हैं, ओपन हो जाते हैं। जब ये ओपन हो जाएंगे तो ओपन हो जाने में प्रॉब्लम ये आती है कि इसमें से लाइनिंग आना शुरू हो जाती है। जब इसमें लाइनिंग आना शुरू हो जाती है तो डिस्प्ले हमारी ख़राब हो जाती है। तो हम लोग क्या करते हैं, डिस्प्ले को खोलते हैं, इसके लिए डिस्प्ले फ्लक्स बॉन्डिंग मशीन आती है, उस फ्लक्स बॉन्डिंग मशीन से हटाते हैं, फिर से इसको दोबारा लगाते हैं, हमारा काम हो जाता है। तो ये हमारी डिस्प्ले जैक वाली डिस्प्ले होती है। उसके बाद फिर हमारी अगली डिस्प्ले जो आती है वो सेकंड डिस्प्ले जो होती है ये हमारी सोल्डरिंग वाली होती है। सोल्डरिंग टाइप की जो डिस्प्ले होती है उसमें जो होते हैं वो मदरबोर्ड में ऐसे पिनें होती हैं, उसकी भी एक से लेकर के सत्रह पिन होती हैं, सोलह पिन, अट्ठाईस पिन, चौबीस पिन, कितने भी पिन की होती हैं। इसे हम लोग बोलते हैं पत्ता। ये है आपकी पिनें और यहाँ पर ये जुड़ा होता है, इसे हम बोलते हैं क्रिस्टल। क्या बोलते हैं? क्रिस्टल। यहाँ पर डिस्प्ले आपका कनेक्ट होता है, जुड़ा होता है, और ये है आपका साइज एरिया। क्या बोलते हैं इसको? डिस्प्ले का साइज एरिया। तो ये आपकी डिस्प्ले कैसी होती है? जैक टाइप की डिस्प्ले होती है। ये डिस्प्ले आपकी कैसी होती है? सोल्डिंग टाइप की डिस्प्ले होती है। कैसी डिस्प्ले होती है? सोल्डिंग टाइप की डिस्प्ले होती है। सोल्डिंग का मतलब होता है मदरबोर्ड में सोल्ड होती है। ये डिस्प्ले कैसी लगी होती है? जैक टाइप की डिस्प्ले होती है। तो हमारा डिस्प्ले जैक टाइप की पाई जाती है, दूसरी पाई जाती है सोल्डिंग टाइप की। अब हम बात करते हैं कहीं ना कहीं डिस्प्ले की क्वालिटी की। डिस्प्ले जितने भी हमारे पास मोबाइल फ़ोन में यूज होती हैं वो अलग अलग क्वालिटी की आती है। सबसे पहली डिस्प्ले आती है जिसको हम लोग सेवन सेगमेंट display कहते हैं। सबसे पहले डिस्प्ले आती है सेवन सेगमेंट डिस्प्ले होती है। सेवन सेगमेंट डिस्प्ले होती है, इसमें सात डॉट से मिलके बनी होती है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सेवन सेगमेंट होती है। इसमें दो बनना है तो ऐसे बन जाएगा, तीन बनना है तो ऐसे बन जाएगा, एक बनना है तो ऐसे बन जाएगा, चार बनना है तो ऐसे बन जाएगा। तो इसको हम लोग बोलते हैं सेवन सेगमेंट डिस्प्ले। इसमें सात सेगमेंट होते हैं। अगर आप सात सेगमेंट की अगर आप बात करेंगे तो अगर आप देखेंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सात सेगमेंट होते हैं। सातों सेगमेंट से डिस्प्ले में ग्राफिक बनता है। इसी में लुप जुप लुप जुप को बदलता रहता है। ये अपने मल्टीमीटर में यूज होती है, डिजिटल वॉच में यूज होती है और या रेलवे स्टेशन में, ऐसे बहुत जगह पर इस तरह के डिस्प्ले का हमारा यूज किया जाता है। उसके बाद फिर आपकी अगली डिस्प्ले होती है जिसको हम लोग बोलते हैं L C D. L C D का पूरा नाम होता है liquid crystal display. L C D का पूरा नाम क्या होता है? Liquid crystal display. जितने भी मोबाइल फ़ोन होते हैं सारे मोबाइल फ़ोन में तुम्हारी एल सी डी यूज होती है। एल सी डी का पूरा नाम होता है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। ये डिस्प्ले क्या काम करती है? इसके अंदर डिस्प्ले के अंदर कार्बनिक लिक्विड भरा होता है जिसको आप दबाते हो तो पिलपिलाता है, एक डिस्प्ले के रूप में काम करता है। इसमें फोटो फोटो इमेज वगैरह सब कुछ बंद करके आती है। उसके बाद इसके बाद आता है T F T. T F T का पूरा नाम होता है thin film transistor. T F T का पूरा नाम क्या होता है? Thin film transistor. ये टी एफ टी होती है। टी एफ टी के बाद अगली आती है L E D. L E D, इसी एल ई डी को ही हम लोग ओलेड बोलते हैं या इसी को सुपर ओलेड, किसी भी नाम से आप बोल सकते हैं। ये डिस्प्ले जो होती है कई सारे माइक्रो जो बल्ब होते हैं उनको माइक्रो बल्ब से मिल करके ही डिस्प्ले हमारी बनी होती है। L E D, micro L E D बहुत सारी लगी होती है जिससे हमारे डिस्प्ले में ग्राफिक आता है, चित्र आता है। अगर ये ख़राब हो जाएगी तो पूरी डिस्प्ले फ्यूज हो जाती है, बेकार हो जाती है, काम नहीं करती। ये डिस्प्ले टूट जाती है तो इसमें लाइट फिर भी जलती रहती है, लेकिन इस गिरने के बाद, डैमेज होने के बाद, टूटने के बाद पूरी डिस्प्ले बेकार हो जाती है। लेकिन इन दोनों की अपेक्षा कई गुना ज़्यादा ये स्ट्रांग होती है और मजबूत होती है। लेकिन ख़राब का अगर देखा जाए, अगर क्वालिटी पैसों में देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जो पैसे आते हैं, प्राइस की बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा महंगी डिस्प्ले ओलेड आती है। अगर मैं कहता हूँ जैसे मान लिया मेरे पास एक सैमसंग का मोबाइल फ़ोन है, वो सैमसंग जितने भी ज़्यादातर मोस्टली जो फ़ोन बनाता है अच्छे ब्रांडेड फ़ोन होते हैं, अच्छे महंगे फ़ोन होते हैं, उनमें ज़्यादातर कंपनी ओलेड लगा के देती है, उसकी क्वालिटी भी सुपर बेस्ट होती है। सैमसंग की बात नहीं कह रहे, ऐसे तुम्हारे ओप्पो है, VIVO है, रियलमी है, इनमें भी जो डिस्प्ले आते हैं इनमें भी ओलेड डिस्प्ले आते हैं। जो ऐसे मोबाइल फ़ोन आते हैं जिसमें स्क्रीन फिंगर चलता है, तो स्क्रीन फिंगर में सभी में ओलेड डिस्प्ले ही लगी होती है। अगर कल को जो ऐसे फ़ोन आते हैं जो स्क्रीन फिंगर वाले मोबाइल फ़ोन होते हैं, अगर कल को उस मोबाइल फ़ोन का अगर कॉम्बो एक बार के लिए ख़राब हो जाता है, कॉम्बो ब्रेक हो जाता है, ऐसी कोई समस्या आती है तो उस कंडीशन पर उसका स्क्रीन फिंगर बंद हो जाता है। क्यों बंद हो जाता है? इसलिए बंद हो जाता है क्योंकि जो ओलेड डिस्प्ले लगी होती है वो ट्रांसपेरेंट होती है और जो एल सी डी लगी होती है वो ट्रांसपेरेंट नहीं होती, तो ख़राब हो जाता है। अगर बात करेंगे प्राइस की, अगर डिफरेंस की बात करते हैं तो जैसे मान लिया हमारे पास अगर सैमसंग का कोई M thirty one S mobile phone है, अगर उस मोबाइल फ़ोन का मार्केट में जब हम डिस्प्ले लेने जाते हैं तो हमको साढ़े चार हज़ार रुपये के अप्रॉक्स में आता है। लेकिन अगर वही डिस्प्ले जब हम एल सी डी में लेने जाते हैं तो वो हम हमको समथिंग चौदह से पंद्रह सौ रुपये मिल जाता है। अगर उसी को टी एफ टी और हल्की क्वालिटी में लेने जाते हैं तो सर आपको साढ़े नौ सौ ग्यारह सौ रुपये के रेंज में मिल जाता है। तो ये सारा इन सब चीज़ों के बीच में क्या <coughs> तो इन सब चीज़ों के बीच में क्या रहता है, ये डिफरेंट रहता है। तो सबसे सुपर क्वालिटी की नंबर वन की बात करेंगे तो ये होता है, सेकंड नंबर पर ये होता है, थर्ड नंबर पर होता है। इसका तो मोबाइल फ़ोन के लाइन में फिलहाल अब यूज ही नहीं होता। तो इस तरीके से ये हमारे डिस्प्ले पाई जाती हैं। अब डिस्प्ले एक हमारा एक ऐसा पार्ट है कि जिसकी कोई टेस्टिंग नहीं है। अगर डिस्प्ले तुम्हारा ब्रेक हो गया है, ख़राब हो गया है, डैमेज हो गया है, टूट गया है तो ख़राब है, आपको उसको में सिर्फ चेंज करना ही पड़ेगा। अगर डिस्प्ले में किसी भी चीज़ का स्पॉट आ गया है या डिस्प्ले ब्लिंकिंग कर रही है, ऐसी कोई भी प्रॉब्लम आती है तो फिर आप डिस्प्ले को चेंज कर सकते हैं। अगर डिस्प्ले में पूरी फुल तरीके से ब्लैक हो गई है, ऐसी कोई प्रॉब्लम आती है तब भी डिस्प्ले को चेंज कर सकते हैं। या डिस्प्ले में कभी बिल्कुल ब्लैक हो गया, अगर उसके बाद नहीं आ रहा है तो डिस्प्ले में एक बार रिपेयर करने का चांस बनता है कि हो सकता है कि उसके अंदर का लाइट का सर्किट ख़राब हो गया हो। जब उसके अंदर का जो लाइट का सर्किट होता है वो नीचे लगा होता है, अगर वो ख़राब हो जाता है तो आपके मोबाइल फ़ोन में डिस्प्ले नहीं आती। देखिए जितने भी हमारे पास एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन आते हैं, सारे एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में इस तरीके से डिस्प्ले आपकी लगी होती है। ये डिस्प्ले में देखेंगे तो ये डिस्प्ले का फ्लक्स पत्ता होता है। इस फ्लक्स पत्ते को जब आप ऐसे ओपन करेंगे तो इस तरीके से डिस्प्ले खुल जाती है। अब मैं आपको डिस्प्ले में कई सारी अलग अलग मल्टीपल लेयर्स होती हैं, मैं एक एक करके सारी लेयर्स के बारे में आपको समझाऊंगा, लेयर के बारे में अच्छे से डिफाइन करूंगा। तो ये आपका एल सी डी का पत्ता है, इसको हम लोग पत्ता बोलते हैं। ये जैक है, इस जैक में ऐसे यू आई लग जाता है। ये जो डिस्प्ले का एरिया होता है इसको हम लोग क्रिस्टल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्रिस्टल बोलते हैं। और ये हमारा पत्ता लगा हुआ है, यहाँ से पत्ता क्रिस्टल जुड़ा होता है जिसमें हमारा चित्र आता है। तो ये ये डिस्प्ले की मैंने आपको पूरा स्टोरी बताई कि डिस्प्ले खराब हो जाएगी तो आप उसको क्या करेंगे, चेंज करेंगे। अब डिस्प्ले के बाद हम बात कर रहे थे कि डिस्प्ले जिस तरीके से आता है उसी तरीके से एक हमारा दूसरा पार्ट निकल करके आता है जिसको हम लोग बोलते हैं टच।
Touch display के ऊपर का पार्ट लगा होता है टच। टच का काम होता है डिस्प्ले के जो फंक्शन होते हैं उन फंक्शन को ओपन करना। टच का काम क्या होता है? डिस्प्ले के अंदर फंक्शन को ओपन करना। टच भी जो होती है वो तीन तरीके के मोबाइल फ़ोन में लगी होती है। एक तो पहली टच होती है जिसको हम लोग सिंपल टच बोलते हैं। सिंपल टच का मतलब होता है वो नॉर्मली ऊपर से टच लगी होती है, वो पहले सैमसंग के जैसे ऑन फाइव है या माइक्रोमैक्स के कैनवास डूडल्स मोबाइल फ़ोन है या बहुत ऐसे मोबाइल फ़ोन आते थे जिनमें ऐसी टच लगी होती थी, लेकिन अब फ़िलहाल ये टच हमारी बंद हो गई है। अब उसके बाद आती है तुम्हारी O C A touch. O C A touch का मतलब क्या होता है? डिस्प्ले के ऊपर लगी होती है। ओसीए टच का मतलब क्या है? जो हमारी डिस्प्ले लगी होती है उस डिस्प्ले के ऊपर टच लगी होती है। जो डिस्प्ले के ऊपर टच लगी होती है वो चिपकी हुई होती है, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? ओसीए टच बोलते हैं। उसके बाद एक और आती है जिसमें टच डिस्प्ले में इनबिल्ड होती है, मतलब उसमें ग्लास लगा होता है, आप कह सकते हो उसमें टच होता ही नहीं। अब ये हमको कैसे पता चलेगा कि इस मोबाइल फ़ोन में टच है कि नहीं है, इस मोबाइल फ़ोन में ग्लास है? तो इसके लिए बहुत अच्छा रास्ता है, ये आप गूगल से पता कर सकते हैं। आप कहते हो गूगल कैसे पता करेगा, गूगल कैसे बताएगा, तो उसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा गूगल से एक एक करके आपको फ़ोटो भी दिखाता हूँ। जैसे मान लिया आपके पास कोई भी मोबाइल फ़ोन आया, ऐसा हमारे पास जितने भी सारे स्टूडेंट होते हैं ऐसे सारे स्टूडेंट क्वेश्चन करते हैं कि सर हम गूगल के माध्यम से कैसे पता कर लेंगे, या गूगल से क्या तरीका होता है जिस माध्यम से हम पका पता कर लेंगे इसमें टच है कि काम्बो है कि ग्लास है, क्या सारी चीज़ें हैं। तो हम लोग गूगल पे गए, गूगल पे जाने के बाद गूगल पे सर्च करेंगे। जैसे एग्जाम्पल सी बात है, मान लिया मेरे पास कोई मोबाइल फ़ोन आता है M I four A four A और इसमें सर्च कर देंगे काम्बो। जैसे एम आई फोर ए का काम्बो लिख करके हम सर्च करेंगे, उसके बाद इमेजेस में क्लिक कर देंगे तो उसका फोटो खुल जाएगा। ये देखिए, ये इस तरीके से बहुत सारे आपके काम्बो खुल गए। ये हमारे पास रेडमी का फोर ए मोबाइल फ़ोन है। इस फोर ए मोबाइल फ़ोन के अंदर ये सारे अलग अलग आपको काम्बो दिखाई दे रहे हैं। अगर इसमें अगर आप काम्बो की बात करेंगे तो मैं आपको थोड़ा सा समझाना चाहता हूँ कि इसमें से जो एक पत्ता दिया होता है, ये वाला पत्ता, ये तुम्हारा टच का पत्ता होता है, और ये वाला जो पत्ता दिया होता है ये तुम्हारा काय का पत्ता होता है, डिस्प्ले का होता है।
ये पत्ता तुम्हारा display, ये पत्ता तुम्हारा टच, display touch. तो ये दोनों पत्ते होते हैं, ये दोनों पत्ते मिल करके ही हमारे मोबाइल फ़ोन में चित्र दिखाने का काम करते हैं, ग्राफिक लाते हैं, फोटो दिखाते हैं। अगर ये ख़राब हो जाएगा तो हमारे मोबाइल फ़ोन में प्रॉब्लम आती है कि हमारे मोबाइल फ़ोन में चित्र नहीं दिखाई देता, मतलब हमारे मोबाइल फ़ोन में display आना बंद हो जाता है, display नहीं आता। तो ये पत्ते जो होते हैं फिगर फोटो दिखाने का काम करते हैं। ये जैसे है। अब अगर बात आती है कि जिसमें टच नहीं होता उसमें कैसे पहचानेंगे, उसके लिए भी हम लोग चलते आएंगे। फिर फिर हम लोग गूगल पे जाएंगे, गूगल में डालेंगे, जैसे एम आई की जगह कुछ भी डाल देते हैं, जैसे मान लिया वीवो वाई बारह। जैसे वीवो वाई बारह करके आपने कॉम्बो डाला तो देखिए वीवो वाई बारह के कॉम्बो खुल गए। अब इस कॉम्बो में जब आप देखेंगे तो इसमें से सिंगल एक ही पत्ता है, मतलब दूसरा पत्ता है ही नहीं। जब सिंगल एक ही पत्ता दिया हुआ है तो एक ही पत्ता होने का मतलब है इसमें ओनली टच प्लस display दोनों एक साथ इनबिल्ट है। और ऊपर जो ब्लैक कलर का लगा हुआ है ये तुम्हारा ग्लास है। क्या लगा हुआ है? ग्लास लगा हुआ है। तो इस तरीके से जितने भी सारे हमारे पास जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं, सारे मोबाइल फ़ोन में हम लोग इस तरीके से माध्यम से हम लोग चेक कर सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं कि हमारे पास।
सी टू का
अब जैसे मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि जैसे मेरे पास मान लिया मोबाइल फ़ोन में रियलमी का सी टू,
सी टू में थोड़ा परेशानी होता है।
रियलमी सी टू। और एक बात मैं आपको कहना चाहता हूं, सिर्फ रियलमी के अंदर सी टू ही एक ऐसा मोबाइल फ़ोन आता है जिसमें टच आती है, बाकी सब में क्या होता है, ग्लास आता है। सिर्फ सी टू के अंदर टच आता है। ये देखिए, ये जैसे मेरे पास रियलमी का सी टू मोबाइल फ़ोन है, अगर रियलमी के सी टू मोबाइल फ़ोन में अगर हम देखेंगे तो इसमें टच होता है। क्या तो टच होता है तो कहाँ पर होता है, तो ये ऊपर तो display का पत्ता लगा होता है, लेकिन इसी display के पत्ते में यहाँ पर छोटा सा टच का पत्ता जो होता है ये सोल्डिंग वाला होता है। ये देखिए, तो मतलब डिस्प्ले में ही टच का पत्ता क्या है, सोल्ड है। ये ऐसा खाली सी टू में नहीं आता, नोकिया का फाइव है या और भी ऐसे मोबाइल फ़ोन आते हैं उसमें टच तुम्हारी सोल्डिंग वाली आती है, जिसमें टच सोल्डिंग वाली आती है उसमें अलग आती है। जैसे रेडमी का मोबाइल फ़ोन आता है, Redmi seven mobile phone आता है, सेवन आई है, तो उस मोबाइल फ़ोन में भी ऐसे आता है।
Redmi seven,
तो इस तरीके से इतने भी सारे जो मोबाइल फ़ोन आते हैं उस मोबाइल फ़ोन में आपको ये आपको कॉम्बो में टच होता है, डिस्प्ले होता है, ये लोग हम लोग <laughs> देख करके समझ सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको थोड़ा सा मोबाइल फ़ोन में दिखाता हूँ, लाइव प्रैक्टिकल दिखाता हूँ कि मदरबोर्ड में हम लोग कैसे पहचानेंगे। आइए ज़रा सर सबको दिखाएं। जैसे मेरे पास ये रेडमी का मोबाइल फ़ोन है, ये फोर ए मोबाइल फ़ोन है जिसको मैंने आपको दिखाया हुआ है। अगर आप देखेंगे तो ये आपका डिस्प्ले का बेल्ट का पत्ता दिया हुआ है, डिस्प्ले का बेल्ट का पत्ता है, और ये तुम्हारा टच का पत्ता है। टच के पत्ते में आपकी आईसी लगी होती है। क्या लगी होती है? आईसी लगी होती है। और जो डिस्प्ले का पत्ता होता है वो डिस्प्ले के पत्ते में आईसी नहीं लगी होती है, टच के पत्ते में ही आईसी लगी होती है। डिस्प्ले का पत्ता दिया होता है, इसमें आईसी नहीं लगी होती। तो इसमें क्या है, टच अलग है और तुम्हारा डिस्प्ले अलग है। उसके बाद मैं कोई दूसरा मोबाइल फ़ोन दिखाता हूँ या कोई भी और अदर मोबाइल फ़ोन आपको दिखाता हूँ। इस मोबाइल फ़ोन में देखेंगे, जैसे ये मोबाइल फ़ोन है, इस मोबाइल फ़ोन में अगर आप देखेंगे एक ही डिस्प्ले का पत्ता दिया हुआ है, नीचे से आया हुआ है, इसमें कोई टच का पत्ता नहीं दिया है। ये हमारे पास मोबाइल फ़ोन है Poco X two.
Poco S two.
Poco X two के अंदर ये जो पत्ता दिया हुआ है ये क्या है, सिर्फ ओनली एक ही पत्ता, इसी के अंदर टच है, इसी में डिस्प्ले है। ऊपर जो लगा है, ऊपर ये तुम्हारा ग्लास लगा है। अगर कल को ग्लास ख़राब हो जाता है तो अब ग्लास आपको क्या करना पड़ेगा, रिपेयर करना पड़ेगा। ये इसका मदरबोर्ड है, ये नीचे से यू आई का पत्ता आया हुआ है। तो display touch दोनों एक साथ है। अब देखिए मैं आपको पूरा डिस्प्ले के अंदर का पूरा एक्सपेरिमेंट करके दिखाता हूँ, पूरा एक एक करके लेयर्स दिखाता हूँ। जैसे अगर आप देखेंगे ये आपका डिस्प्ले है, ये डिस्प्ले का आपका पत्ता दिया हुआ है, यहाँ से बेल्ट आती है। इसमें से अगर आप देखेंगे छोटा सा पत्ता जो दिया हुआ है ये तुम्हारा लाइट का पत्ता है। ये देखेंगे ये लाइट का पत्ता दिया हुआ है, लाइट का पत्ता है। अब हम डिस्प्ले को पूरा खोलते हैं। ये डिस्प्ले जब आप खोलेंगे ऐसे तो इसकी कई सारी अलग अलग लेयर्स खुलना शुरू हो जाती हैं। <laughs> ये जो डिस्प्ले में ब्लैक कलर का हिस्सा दिया होता है यही डिस्प्ले में ग्राफिक लाने का काम करता है। देखिए ये हम आपको एक्सपेरिमेंट करके दिखाते हैं। अगर इसको खुलने में दिक्कत आती है तो सेपरेटर में रख के गर्म कर दीजिए, बहुत आसानी के साथ में ये खुल जाता है। कई बार ऐसा होता है हमको इसलिए खोलना पड़ता है क्योंकि हमको इसके अंदर लाइट की प्रॉब्लम ठीक करनी होती है। लाइट की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए हमको खोलना। तो ये डिस्प्ले है, इस डिस्प्ले के अंदर हम लोग क्या करेंगे, इसको आसानी से हम लोग खोल देंगे। खोलने के बाद इसकी आप देखेंगे इसकी ऐसे लेयर्स खुल करके अलग हो जाती हैं। ये पीछे का लाइट का सर्किट दिया हुआ है, ये देखिए, ये पीछे का बैक है, इसको हम लोग बड़े आसानी के साथ में अलग कर सकेंगे। ये डिस्प्ले में लगा होता है, ये डिस्प्ले के लेयर्स होते हैं। ये डिस्प्ले का मिरर है जिसमें आप रोशनी पड़ेगी तो डिस्प्ले हमारा आगे की तरफ रोशनी जाएगी। उसके बाद ये मैं डिस्प्ले के पीछे एक फाइबर के सीट लगी होती है। ये देखिए, ये फाइबर के सीट का ये रोल रहता है कि जब भी इसमें लाइट पड़ती है तो ये पूरा जलता हुआ दिखता है। अगर आपने देखा होगा कहीं रेलवे स्टेशन पे, कहीं मेले में, कहीं कार्टून जगह पर आपने देखा होगा, वहाँ पर ऐसा लाल कलर का गुलदस्ता बना होता है। वो लाल कलर का गुलदस्ता क्या होता है कि जब इसमें एक बल्ब जलता है तो पूरा ऐसा गुच्छे की तरह जलता हुआ दिखता है। वही वाला ये फाइबर है कि इसमें जब यहाँ पर लाइट, जब बल्ब जलता है तो ये पूरा जलता हुआ दिखता है। जब पूरा जलता हुआ दिखेगा तो पूरा डिस्प्ले में रोशनी आ जाती है और चित्र दिखाई देने लगता है। भाई डिस्प्ले में तभी दिखाई देगा ना जैसे तुम्हारे सामने शीशा है, अंधेरे में खड़े हो तुम्हारे शीशे में चेहरा कैसे दिखाई देगा? या तो कोई तुम पे टार्च मारे, या तो कोई शीशे पे टार्च मारे, या तो शीशे पे रोशनी करे, या तो तुम्हारे चेहरे पे रोशनी करे, तभी तो दिखाई देगा ना। तो इसलिए क्या है कि डिस्प्ले में फिगर तभी दिखाई देता है जब इससे तुम पीछे रोशनी करते हो। भाई आगे से कोई रोशनी तो करने वाला नहीं, कोई अपना लाइट लगा के तो घूमेगा नहीं, तो पीछे से कंपनी रोशनी की व्यवस्था कर देती है ताकि आपको डिस्प्ले में जो भी चीज़ होगा, जो भी फिगर होगा, वो सब कुछ अच्छे से दिखाई देगा। उसके बाद फिर डिस्प्ले के अंदर ये कई सारी और लेयर्स होती हैं। कहते तो ये लेयर्स क्या काम करती हैं? ये रिफ्लेक्टिंग लेयर होती हैं। रिफ्लेक्टिंग लेयर क्या काम करते हैं कि जैसे लाइट है, इस लाइट में देखेंगे आंखों को जब ऐसे लगाते हैं तो आंखों में चमक पड़ती है, लेकिन इस डिस्प्ले में आप लगा देंगे तो इसके माध्यम से चमक नहीं पड़ेगी। देखिए ज़रा मैं आपको दिखाता हूँ, ये लाइट है, इस लाइट को अगर डायरेक्ट देखेंगे तो चमक पड़ रही है, लेकिन अगर पीछे इस लेयर को लगा देंगे तो देखिए ये जो आंखों में चुभने वाली जो चमक होती, रोशनी तो वही रही, लेकिन जो चुभने वाली जो चमक होती है वो चुभने वाली चमक क्या हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। अगर आप देखेंगे जैसे ऊपर एल ई डी बल्ब लगे हैं, एल ई डी लाइट लगी होती हैं, उसके ऊपर प्लास्टिक का वाइट कलर का लगा होता है। वो इसलिए लगा होता है ताकि जो अंदर के जो बल्ब जल रहे हैं ना, वो बल्ब चुभे ना, हमारी आंखों को ना चुभे, इसलिए वो सारे लगाए जाते हैं। तो ये डिस्प्ले के अंदर कई सारी लेयर्स लगी होती है। फिर आपकी ये मेन डिस्प्ले होती है। अगर आपके डिस्प्ले में लाइट की प्रॉब्लम ख़राब हो प्रॉब्लम आ जाती है, लाइट की दिक्कत आ जाती है, तो आपको डिस्प्ले के अंदर देखो ये बल्ब लगे होते हैं, दिख रहे हैं ना आप, इधर दिखाइए सर सभी बच्चों को, ये देखिए कई सारे बल्ब लगे होते हैं। आप लोगों को भी मैं वीडियो में देता हूँ एक एक करके, जो मैं दिखाना चाह रहा हूँ उनको बिल्कुल अच्छे से देखें ताकि आपको समझ में आए। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, चौदह लाइट का ये पूरा पत्ता लगा हुआ है।
ये एल ई डी डायोड है सर।
फिर यहाँ ये एल ई डी डायोड बोलते हैं इनको, एल ई डी डायोड है। इसको चेक करोगे मल्टीमीटर से तो जलता भी है। ये पत्ता यहाँ कनेक्शन हो जाता है। जब पत्ता यहाँ कनेक्शन हो जाएगा तब आपके मोबाइल फ़ोन में डिस्प्ले में रोशनी आ जाएगा, डिस्प्ले में लाइट आ जाएगा। तो दोस्तों ये मैंने आपको डिस्प्ले के बारे में आज आपको मैंने समझाया है।
तो आज की वीडियो में जो आप लोगों ने सीखा कि कैसे हमारे पास जो भी मोबाइल फ़ोन आएगा उस मोबाइल फ़ोन में डिस्प्ले संबंधित जो प्रॉब्लम आएगी उसको हम लोग कैसे ठीक करेंगे या उसकी सारी समस्याओं को हम लोग कैसे ठीक करेंगे। तो आज की वीडियो में हम लोगों ने सीखा हुआ है कि डिस्प्ले की समस्या को हम लोग किस तरीके से ठीक करते हैं या डिस्प्ले की प्रॉब्लम को हम लोग कैसे समझते हैं, कैसे समझते हैं और ठीक करने का तरीका क्या होता है। तो आज की वीडियो आपको डिस्प्ले कॉम्बो को लेकर के बहुत सारे डाउट्स को क्लियर करेगी और बहुत आपके लिए हेल्प होगी, हेल्पफुल होगी। तो आज और मैं कहना चाहता हूँ वीडियो के माध्यम से कि आज हमारे पास शाम के टाइम पे वही समथिंग आठ नौ बजे का टाइम हो रहा है, तो इसी समय पर एक हमीरपुर के रहने वाले हैं आसिफ जी, तो उन्होंने अपने mobile phone repairing training centre को ज्वाइन किया हुआ है और काफ़ी टाइम से उनसे बात हो रही थी। वो कह रहे थे कि सर हम आ जाएंगे, कल आ जाएंगे, आ जाएंगे, कल आ जाएंगे। और उनकी मोबाइल फ़ोन की दुकान भी है। फिर दो चार मोबाइल फ़ोन बनाए तो उनको नहीं बने, तो उनका दिमाग बड़ा डिस्ट्रैक्ट हो गया। कहते अरे चलो सर, मैं सोच रहा था कि बाद में सीखूंगा, लेकिन मुझे लगता है साले को अभी सीखना पड़ेगा। तो हमने सोचा लाओ सीख साख के काम ख़त्म कर देता हूँ, तभी बढ़िया से काम करता हूँ। आज उन्होंने शाम को अपने ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन किया है, कल से उनका क्लास चलेगा। और वो लोग कम से कम कह रहे हैं कि सर मैं दो तीन साल से मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम कर रहा हूँ और मैं एक जगह गया था, थोड़ा बहुत सीख करके अपना दुकान खोल लिया था। अब हमसे पूरी तरीके से मोबाइल फ़ोन नहीं बनते, हमको बार बार प्रॉब्लम आती है, हम फ़ोन लेके कहीं और बनवाने जाते हैं तो वो दुनिया भर का वही ज्ञान फैलने वाली बात होती है, समझाते हैं, ये समझाते हैं, पैसा तो हमको देना ही पड़ता है, हमको पता है, लेकिन फिर भी क्या करें। तो उन्होंने आज ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन किया हुआ है। तो दोस्तों ये जो मैं आपको वीडियो बना करके देता हूँ ये बड़ा हेल्पफुल वीडियो है, ताकि आप उनको अच्छी तरीके से सीख करके बढ़िया तरीके से आप तैयार हो सकें। ये मैं आपको कम से कम बेसिक अगर देखेंगे, मैं पंद्रह बीस दिन से लगातार आपको वीडियो दे रहा हूँ, एक एक करके स्टेप बाय स्टेप वीडियो बना के दे रहा हूँ, ताकि आप सब चीज़ों के बारे में अच्छे से समझ सकें। और अगर इस तरीके से पूरा कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो आप बिल्कुल आप ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन कर सकते हैं और आप अपने ट्रेनिंग सेंटर में आकर के ए से लेकर जेड तक सारे मोबाइल फ़ोन के बारे में डिटेल में सीख सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो को शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और अगर ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर संपर्क करें। और दिन में कभी भी फ्री होते हैं तो क्लास में कैसे चल रहा है, कैसे सिखाया जा रहा है, क्या क्या दिखाया जा रहा है, क्या इक्विपमेंट है, क्या टूल है, क्या मशीनें हैं, सब आप वीडियो कॉल करके देखो और एक एक करके समझो। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you दोस्तों।
Yeah.